Emitra Training Coach में आज हम सीखेंगे Emitra की एक Service एक Plus One Recharge Service तो इस Service का इस्तेमाल किस परकार से करना है? दोस्तो इस Service का इस्तेमाल करके आप Mobile वर DTS Recharge कर सकते हैं Emitra Kiosk Portal के माधियम से तो आप इस Service का इस्तेमाल किस परकार से करेंगे? यही जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ मैं आपको Live Demo करके दिखाने वाला हूँ किस परकार से आप Mobile का Recharge यहाँ पर कर सकते हैं तो आए दोस्तो सलते हैं Computer Screen पर जानते हैं कि किस परकार से Recharge किया जा सकता है तो दोस्तो सबसे पहले Emetra Kiosco Portal पर लोगिन हो जाने के बाद आप क्लिक करेंगे Utility Type Service यानि कि आपको Utility Service पर जाना होगा तो हम क्लिक करते हैं Utility Service पर उसके बाद दोस्तो सर्च के अंदर टाइप करना है प्लस वन जैसी दोस्तो प्लस वन टाइप करेंगे यहां पे दोस्तो देख सकते हैं plus one recharge की service आपकी screen के उपर आजाएगी इस service का आप सैन करेंगे यहां पर simply क्लिक करेंगे सैन का सैन हो जाएगा उसके बाद दोस्तो यहां पे mobile phone number डालेंगे जिस mobile phone number पे recharge करना है उसके बाद दोस्तो operator यानि कि सीम कौन से network की हैं तो यहां पर DTS तो DTS रिचाज कर रहे हैं तो DTS की डिटेल बड़ आ रहेंगे यहां पर mobile phone नमबर है तो mobile phone तो यहां पर सभी service provider यहां पर देखाई दे रहे हैं तो आप service provider का सेयंद कर लेंगे तो मैं यहां पर कर लेता हूँ दोस्तो वोड़ा phone उसके बाद दोस्तो मैं यहां पर amount डालूंगा तो यहां पर concept plan का प्रिचाज कर रहे हैं तो आप देख लें उसके बाद amount डालेंगे उसके बाद get bill for detail पे click करेंगे उसके बाद दोस्तों यहां पर detail आजाएगी मोबैल phone number enter करने के बाद continue पे click करेंगे उसके बाद दोस्तों जैसे secondo बेक्लिक करेंगे पिपयवाइव वालेट का option आएगा पेव वालेट पे click करेंगे आपका research successfully हो जाएगा तो यहां पर पी वालेट पे जैसी क्लिक करेंगे आपका रिषाज सक्सेशपूल हो जाएगा टोकन जनरेट हो जाएगा दोस्तों इस परकार से प्लस वन रिषाज सर्विस को यूज करके इमित्र क्योस के माधियम से मुबाइल वर डिटीयास रिषाज किये जा सकते हैं तो यह ज़रूरी जानकारी थी जो इमित्र क्योस को